हेलो एवरीवन, जैसे कि आप लोगों को पता होगा कि जो मैं पिछले वाला वीडियो लिया था वो उस वाले वीडियो में हम लोग रूल नंबर ट्वेंटी वन तक हम लोग बात कर चुके थे और इस वाले वीडियो में जो हम लोग देखने वाले हैं वो रूल नंबर ट्वेंटी टू देखने वाले हैं, ठीक है। तो चलिए वीडियो को करते हैं स्टार्ट। तो देखिए जो हमारे पास जो यहाँ पे रूल नंबर ट्वेंटी टू है वो कुछ इस तरीका से है। जैसे कि मैं बात करूँ कि इन अर्थमेटिकल ऑपरेशन, ठीक है, मैं क्या बोल रहा हूँ, in arithmetical operation. Arithmetical operation क्या होता है, जैसे कि two plus two is equal to four होता है। तो इस तरह का जो भी आपके पास जो अर्थमेटिकल ऑपरेशन होते हैं उसे ही हम लोग क्या बोलते हैं, अर्थमेटिकल ऑपरेशन कहते हैं, ठीक है। तो जब भी हम लोग अर्थमेटिकल ऑपरेशन की बात करेंगे एक सेंटेंस के रूप में, तो उस सेंटेंस में जो वर्ब आने वाला रहेगा वो जो वर्ब आएगा वो सिंगुलर भी आ सकता है या प्लुरल भी आ सकता है, दोनों बिल्कुल आपका क्या होता है, सही होता है। बट जो मोस्ट सूटेबल होता है वो क्या होता है, सिंगुलर वर्ब होता है, ठीक है। तो I hope कि ये वाला रूल आप समझ गए होंगे, ठीक है। इस पर कुछ एग्जांपल लेते हैं सो that कि आपको ये वाला कंसेप्ट बिल्कुल अच्छा तरीका से समझ में आ जाए, ठीक है। तो चलिए हम लोग देखते हैं एक एग्जाम्पल। तो आपको यहाँ पे दिख रहा होगा जो सबसे पहला जो मैंने एग्जांपल लिया है वो ये लिया है कि टू एंड टू मेक्स फोर, ठीक है। तो यहाँ पे देखिए टू एंड टू जो मेक्स फोर है ये तो फोर है ऑलरेडी आपको पता होगा। और यहाँ पे जो टू एंड टू जो ऐड है यहाँ पे वो ऐड करने की बात कर रहे हैं, तो ये यहाँ पे क्या बनाता है, ये टू एंड टू मिल करके बनाता है फोर, ये तो फैक्ट है। लेकिन इसके साथ जो वर्ब यहाँ पे जो मैक्स लगा हुआ है, मेक लगा हुआ है, ये सिंगुलर भी आ सकता है प्लुरल भी आ सकता है, ठीक है। तो यहाँ पे मैंने क्या लिखा है, सिंगुलर, एज ए सिंगुलर लिया है, ठीक है। उसी तरीका से मैं जो इसी का मैं चाहूँ, मैंने अभी जो बताया आप लोगों को कि ये सिंगुलर भी वर्ब लेता है और प्लुरल भी लेता है, बट दोनों में जो मोस्ट सूटेबल होता है वो सिंगुलर वर्ब होता है, ठीक है। तो इसी सेंटेंस को हम लोग कुछ इस तरीका से भी लिख सकते थे कि two and two make four, ठीक है। तो ये भी आपका बिल्कुल सही होता है, बट ज़्यादातर सूटेबल ये आपका फर्स्ट वाला होता है, ठीक है। मैंने यहाँ पे जो आप लोग के लिए एक सेकंड सेकंड एग्जांपल और लिया है, वो एग्जांपल कुछ इस तरीका से है, जैसे कि मैंने यहाँ पे लिखा है कि फाइव सब्सट्रैक्ट बाई टेन, ठीक है। जब फाइव सब्सट्रैक्ट करेंगे कितने में से, टेन में से, तो वो क्या आएगा, फाइव आएगा, ठीक है। तो यहाँ पे हम लोग जब यूज इज़ यूज करें या आर यूज करें दोनों सही है, लेकिन हम यदि बात करें कि सबसे ज़्यादा सूटेबल कौन है, ठीक है, या, या जब हमारे पास एग्जाम में जब दोनों ऑप्शन आएंगे तो उस दोनों ऑप्शन में से कौन सा ऑप्शन हम चूज करें जो हमारे लिए सबसे बेटर ऑप्शन होगा, तो यहाँ पे फर्स्ट वाला होगा, ठीक है। तो I hope कि वाला रूल समझ गए होंगे, ठीक है। अब देखते हैं रूल नंबर हम लोग ट्वेंटी थ्री के ऊपर बात करते हैं। तो देखिए रूल नंबर ट्वेंटी थ्री क्या कहता है कि जब भी हमारे पास कोई एक ऐसा सेंटेंस आए, ठीक है, उस सेंटेंस में जब भी हमारे पास उस सेंटेंस में जब भी हमारे पास बात किया जाए कुछ इस, इस वाले सेंटेंस का, जैसे कि मैं बात करूँ कि दर्जन की बात करूँ या हंड्रेड की बात करूँ या थाउजेंड की या लाख्स की, ठीक है, इस तरीक़े से मैं बात करूँ और उसमें जो एक पार्टिकुलर आपके पास इंडिफिनिट या सॉरी डिफिनिट कोई आपके पास एक न्यूमेरिकल वैल्यू दिया रहा है, जैसे कि मैं बात करूँ कि वन टू थ्री, ठीक है, तो उस तरीके से दिया रहेगा। तो उस सेंटेंस में जो हम लोग वर्ब यूज करने वाले होते हैं वो हमेशा जो वर्ब यूज करने वाले होते हैं क्या करने वाले होते हैं, प्लूरल वर्ब यूज करने वाले होते हैं, ठीक है। यहाँ तक आप समझ गए। इसके आगे आपको ये चीज़ भी ध्यान रखना होगा कि इसमें जो नाउन आएगा हमारे पास वो नाउन भी हमेशा क्या आएगा, प्लूरल आएगा, ठीक है। तो आप ये यहाँ पे एक चीज़ देख सकते हैं कि जो यहाँ पे प्लूरल जो वर्ब है वो प्लूरल वर्ब नाउन के बाद आता है, ठीक है। जब भी हमारे पास जो वर्ब आता है वो नाउन के बाद ही आता है। तो मुझे यहाँ पे थोड़ा सा मैंने मिस्टेक कर दिया है कि मुझे पहले जो यहाँ पे यहाँ पे लिखना चाहिए था कि नाउन आना चाहिए था, देन उसके बाद से हम लोग के पास वर्ब आना चाहिए था। मैं अभी आपको एग्जांपल के थ्रू इस चीज़ को समझा देता हूँ, ठीक है। जैसे कि मैं बात करूँ कि टू दर्जन, ठीक है, यहाँ पे two dozen bananas are put there, ठीक है। तो यहाँ पे देखिए यहाँ पे जो दर्जन आया हुआ है ये जो हमेशा अप, अपने साथ जो वर्ब लेगा वो क्या लेगा, एज ए प्लूरल वर्ब लेगा, जिसके चलते मैंने यहाँ पे इज़ ना लिख करके आर लिखा है, ठीक है। तो यहाँ पे जो मैंने अभी आप लोगों को बताया कि जो हमारे पास जो नाउन आएंगे वो भी हमारे पास क्या आएंगे, हमेशा प्लूरल फॉर्म में आएंगे। तो यहाँ पे देखिए जो बनाना है वो बनानाज है, ठीक है, यानी कि ये प्लूरल फॉर्म में रहेगा, ठीक है। तो एक और एग्जांपल है हमारे पास कि फाइव हंड्रेड, ठीक है। देखिए यहाँ पे फाइव हंड्रेड एक क्या है, डिफिनिट नंबर की रिप्रेजेंट दे रहा है, ठीक है। तो इसके बाद से जो हमारे पास जो नाउन आएंगे वो क्या आएंगे, एज ए प्लूरल वर्ब आएंगे, और जो देन हमारे पास जो वर्ब आएगा वो भी क्या आएगा, एज ए प्लूरल आएगा, जिसके चलते मैंने यहाँ पे आर लिखा है, ठीक है, स्टडी ऑन माय चैनल, ठीक है। इसी तरीके से एक और एग्जांपल है हमारे पास कि वन लाख गर्ल्स, ठीक है। यहाँ पे देखिए गर्ल ना कर के गर्ल्स आया हुआ है, हैव बीन पास्ट एग्जाम, ठीक है। तो यहाँ पे भी जो आप देख सकते हैं वर्ब जो आया हुआ है एज ए प्लूरल वर्ब आया हुआ है, ठीक है। तो यहाँ पे मैंने आप लोगों के लिए एक नोट भी लिखा है, वो नोट ये कह रहा है कि जब भी हमारे पास कोई डिफिनिट डिफिनिट वर्ड आए, ठीक है, डिफिनिट वर्ड डिफिनिट जो वर्ड आएगा वो नंबर के फॉर्म में आएगा। जैसे कि मैं बात करूँ कि टू दर्जन, ठीक है, फाइव हंड्रेड, ठीक है। तो यहाँ पे देखिए जो दर्जन है इसमें हम लोग कभी भी एस लगा नहीं सकते हैं, ठीक है। या यहाँ पे हंड्रेड है, ये कभी इसमें एस न लगा करके इसको प्लूरल बनाने की कोशिश हम लोग नहीं करेंगे, नहीं तो ये बिल्कुल ही क्या हो जाएगा आपका, गलत हो जाएगा, ठीक है। तो ये वाला सेंटेंस है, इस तरीके से कभी हम लोग यूज नहीं करते हैं। बट आपको ध्यान देने वाली बात ये है कि हम लोग बिल्कुल ऐसा कर सकते हैं। यदि इस वाले यहाँ पे जो आपको दिख रहा था, यहाँ पे जो टू था, यहाँ पे जो फाइव है, इस डिफिनिट नंबर को हम लोग हटा दें, ठीक है, केवल हम लोग दर्जन या हंड्रेड की बात करें तो हम लोग इसको प्लूरल बना सकते हैं। तो जैसे कि मैंने आप लोगों के लिए एक एग्जांपल लिखा है, वो एग्जांपल है कि hundreds of students have affected by fire in hostel, ठीक है। तो यहाँ पे देखिए हंड्रेड जो लिखा हुआ है इसमें जो प्लूरल बनाना बनाया है मैंने हंड्रेड्स करके, ठीक है। तो यहाँ पे सिंपल जब हम लोग हंड्रेड बात करते हैं तो उसको हंड्रेड्स के फॉर्म में हम लोग प्लूरल बना करके चेंज कर सकते हैं, ठीक है। तो लेकिन जब भी हमारे पास इसके पहले कोई हमारे पास कोई एक डिफिनिट नंबर आ जाए, जैसे कि यहाँ पे मैंने लिखा था टू फाइव थ्री फोर, तो उस तरीका से जब हम लोग डिफिनिट नंबर आ जाएंगे हमारे पास तो उसको हम लोग प्लूरल में चेंज नहीं कर सकते हैं, जैसे कि मैंने यहाँ पे हंड्रेड लिखा है, ठीक है। तो I hope कि ये वाला चीज़ आप समझ गए होंगे। अब हम लोग देखते हैं नेक्स्ट रूल के ऊपर बात करते हैं। तो नेक्स्ट रूल के ऊपर बात करने से पहले हम लोग एक और एग्जांपल देख लेते हैं, सो that कि आपके जो अभी मैंने आपको जो कंसेप्ट बताया है वो और अच्छा तरीका से समझ में आ जाए, ठीक है। तो देखिए मैंने जो ये एग्जांपल लिया है वो लिखा है कि, कि dozens of bananas have been found in rotten, ठीक है। तो यहाँ पे रॉटन जो है एक रॉटन जो है दिखाता है कि सड़ा गला चीज़ को दिखाता है, यानी कि रॉटन जो है यानी कि डजन्स ऑफ बनाना जो है वो क्या है, सड़ा हुआ है, ठीक है। तो यहाँ पे जो वर्ब हम लोगों ने यूज करा है वो वर्ब क्या करा है यूज, वो करा है हैव, ठीक है। हैव क्यों करा है, क्योंकि यहाँ पे जो आप देख सकते हैं कि यहाँ पे डजन्स की बात कर रहे हैं तो डजन्स कभी भी आपके साथ क्या वर्ब लेने वाला रहेगा, एज ए प्लूरल वर्ब लेने वाला रहेगा, ठीक है। तो अब हम लोग बात करते हैं अपना नेक्स्ट रूल जो कि है रूल नंबर ट्वेंटी फोर, ठीक है। तो तो रूल नंबर ट्वेंटी फोर क्या कहता है कि some nouns which are always consider as a plural, ठीक है। कुछ ऐसे हमारे पास नाउन होते हैं जो कि हमेशा as a plural plural consider किए जाते हैं, ठीक है। जैसे कि मैंने यहाँ पे लिखा है कि ऑलवेज प्लूरल वर्ब, ठीक है, but it's look like a singular, but ये देखने में आपको क्या दिखेंगे, एज ए सिंगुलर दिखेंगे। जैसे कि मैं बात करूँ कि पीपल हो गया, पुलिस हो गया, कैटल हो गया, शिप हो गया, डियर हो गया, ठीक है। इसी तरीके से मैंने यहाँ पे बहुत सारी चीज़ लिखा है, ठीक है, एंड एक्सेट्रा भी मैंने लिखा है, ठीक है। तो आप, ये आपको आप वीडियो को पॉज करके एक अच्छा तरीका से पढ़ लेंगे, सो that कि आपको ये सारी चीज़ आपको माइंड में एक बार आ जाएंगे, ठीक है। तो ये इस ये जो हमने अभी बताया है कि ये जो दिखने में आपको सिंगुलर दिखेंगे बट ये होते हैं एक्चुअल में प्लूरल, ठीक है। तो जब ये प्लूरल नाउन होते हैं तो अपने साथ जो वर्ब लेंगे वो क्या लेंगे, हमेशा एज ए प्लूरल वर्ब ही लेंगे, ठीक है। तो देखते हैं हम लोग कुछ एग्जाम्पल, जिस तो जैसे कि मैंने यहाँ पे ये आप एक, एक एग्जाम्पल लिया, वो एग्जाम्पल है कि the police are the police are chasing the thieves, ठीक है। तो यहाँ पे देख सकते हैं कि जो यहाँ पे वर्ब यूज करा है मैंने वो क्या करा है, वो आर यूज करा है, जो कि क्या है, एज ए प्लूरल वर्ब है, ठीक है। तो एक और एग्जांपल मैंने लिखा है कि द पीपल ऑफ बिहार, ठीक है, आर लेबोरियस, तो यहाँ पे जो आर यूज करा है वो क्या है, एज ए प्लूरल वर्ब है, ठीक है। तो इसी तरीके से एक और एग्जांपल है हमारे पास, वो है कि the poultry are sold है, ठीक है। तो यहाँ पे देखिए जो पोल्ट्री है वो क्या है, एक तरीका से एज ए सिंगुलर नाउन आपको दिखने में लगते हैं, बट ये कंसिडर किए जाते हैं एज ए प्लूरल नाउन। तो ये अपने साथ वर्ब जो लेंगे वो क्या लेंगे, एज ए प्लूरल वर्ब लेंगे, ठीक है। इसी रूल नंबर यानी कि रूल नंबर ट्वेंटी फोर में जो हम लोगों ने एक नोट के फॉर्म में आप लोगों के लिए यहाँ पे लिखा है उसको एक बार हम लोग देख लेते हैं, ठीक है। तो देखिए मैंने यहाँ पे लिखा है कि people have a two different meaning, ठीक है। First in the sense of the man, ठीक है, and in sense of and in first sense it's always consider as a plural noun and it's take always as a plural verb, ठीक है। यानी जो मेरा कहने का यहाँ पे मतलब है वो ये मतलब है कि पीपल जो एक वर्ड है वो दो मीनिंग, दो मीनिंग रखता है अपने पास, ठीक है। पहला एक रखता है किसके सेंस में, पीपल के सेंस में, जिसको हम लोग लोग भी बोलते हैं, ठीक है। और दू-, जो दूसरा सेंस रखता है वो नेशन के फॉर्म में रखता है, या जिसको हम लोग कास्ट के फॉर्म में भी देख सकते हैं, ठीक है। तो यहाँ पे जो जब दो मीनिंग रखता है तो ठीक है, तो जब भी ये मीनिंग रखेगा किसके, मैन के सेंस में रखेगा, तो इसको हम लोग प्लूरल बन-, नहीं बना सकते हैं, ठीक है। तो ये जो पीपल होगा वो एज ए पीपल ही रहेगा। तो जैसे कि मैं आपसे बात करूं कि यहाँ पे जो आपको दिख रहा होगा कि यहाँ पे जो पीपल है, तो पीपल को हम लोग पीपल्स के रूप में कभी भी नहीं लिख सकते हैं, ठीक है। कब हम लोग ऐसा नहीं लिख सकते हैं जबकि पीपल हमको जब सेंस की बात करें किसके, मैन के सेंस में हम लोग बात करेंगे तब, ठीक है। तो जो सेकंड सेंस के हम लोग रूप में बात करें, जैसे कि मैंने यहाँ पे लिखा है कि एंड द सेकंड सेंस, जब हम लोग सेकंड सेंस जैसे कि नेशन के फॉर्म में या कास्ट के फॉर्म में पीपल को हम लोग इस सेंस में देखते हैं, तो जो हम लोग पीपल को है उसको प्लूरल रूप में कन्वर्ट कर सकते हैं, ठीक है। जैसे कि मैंने यहाँ पे लिखा है कि पीपल जो है यहाँ पे पीपल को पीपल्स के रूप में हम लोग यहाँ पे कन्वर्ट कर सकते हैं, बट जो यहाँ पे जो मीनिंग देने वाला रहेगा वो नेशन या, या कास्ट के सेंस में देने वाला रहेगा, ठीक है। तो जैसे कि मैंने आपको एक एग्जाम्पल के तौर पर लिखा है कि many different peoples life, lives in a India, ठीक है। तो यहाँ पे देखिए जो इंडिया है एक क्या है, एक आपका नेशन है, ठीक है। तो यहाँ पे जो पीपल्स यूज करा है मैंने एज ए प्लूरल यूज करा है, ठीक है। तो आई होप कि ये वाला आप चीज़ समझ चुके हैं, ठीक है। तो यहाँ पे एक और नोट मैंने यहाँ पे लिखा है, वो नोट कुछ इस तरीक़ा से है। तो यहाँ पे जो पोल्ट्री है वो पोल्ट्री जो, पोल्ट्री भी जो अपने पास जो मीनिंग रखता है वो मीनिंग रखता है किसके सेंस में, मिल के सेंस में, ठीक है। मिल मतलब भोजन होता है, ठीक है, जिसको मैंने यहाँ पे कोस्ट में लिखा है फूड के फॉर्म में, ठीक है। तो ये जो जब भी हमारे पास जो पोल्ट्री है वो जब भी हमारे पास जो मीनिंग रखता है किसके सेंस में रखता होगा, यदि पोल्ट्री के फॉर्म में, पोल्ट्री जो है एक मिल के सेंस में वो मीनिंग रखता है या फूड के सेंस में, दोनों बात एक ही है। तो उसके सेंस में जब हम लोग इसका पोल्ट्री की बात करेंगे तो वो हमेशा जो वर्ब लेने वाला रहेगा वो क्या वर्ब लेने वाला रहेगा, सिंगुलर वर्ब लेने वाला रहेगा, ठीक है। जैसे कि मैं बात करूं कि poultry is a cheap in a Patna, ठीक है। तो एक्चुअली जो पोल्ट्री का जो मीनिंग होता है वो होता है मुर्गी फार्म, ठीक है। तो मुर्गी फार्म के सेंस में जब हम लोग बात करेंगे तो ये क्या वर्ब लेने वाला रहेगा, एज ए प्लूरल वर्ब लेने वाला रहेगा, ठीक है। तो अब हम लोग देखेंगे अपना रूल नंबर 25, ठीक है। ये रूल नंबर 25 जो होगा वो नेक्स्ट वीडियो में मैं डिस्कस करूंगा, ठीक है। तो आज के लिए मैं इतना ही वीडियो यहीं पे आपका कर रहा हूँ एंड, ठीक है। तो मिलते हैं हम लोग नेक्स्ट वीडियो में।